हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार एसएससी द्वारा जो सचिवालय सहायक का पेपर कराया गया था 2015 में, वो मैं आपको सोल्यूशन कराने वाला हूँ। इसे आप प्रीवियस ईयर पेपर के तौर पर ज़रूर देखिएगा, इससे आपको पता चलेगा कि कहाँ से कितना प्रश्न आता है और किस लेवल का प्रश्न आता है। कल मैंने सिलेबस आपको करा रखा है, वो वीडियो देख लीजिएगा तो समझ में आ जाएगा किस चैप्टर से कितना प्रश्न आता है। आज से मैं प्रीवियस ईयर स्टार्ट कर रहा हूँ। काफ़ी अभ्यर्थियों ने बोला था कि सर प्रीवियस ईयर का प्रश्न करा दीजिए। इससे पहले सेकेंड ग्रेजुएट लेवल का जो भर्ती आया था ये 2014 में आया था और जिसका एग्ज़ाम हुआ था पहला आप देखिएगा 16 तारीख को हुआ था, फिर आपको 23 तारीख को, तो 16 फरवरी 2015 को एक पेपर हुआ था, फिर आपको 23 फरवरी 2015 को आप देखिएगा एक पेपर हुआ था। एक सप्ताह का गैप था क्योंकि लाखों अभ्यर्थी इसमें फॉर्म अप्लाई किए थे। अभी फॉर्म भरने आज से शुरू हो चुका है, आज 14 तारीख है और आज से फॉर्म भरने शुरू हो चुका है। काफ़ी अभ्यर्थी के कहने के बाद मैं प्रीवियस ईयर का ये सेशन स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसमें प्रीवियस ईयर का सभी पेपर कराने वाला हूँ। इस पेपर में टोटल 100 क्वेश्चन, आप सभी लोग को पता है कि पीटी में टोटल 100 क्वेश्चन आता है। आप यहाँ से ध्यान से देखते चलिए और यहाँ पर जो भी आपका डाउट होगा वो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। सबसे पहला देखिए क्वेश्चन क्या आया था कि हरे रंग का पदार्थ जो पौधों में प्रकाश संश्लेषण करता है वह निम्नलिखित कौन है? तो प्रकाश संश्लेषण के लिए जो उत्तरदायी है ये क्लोरोफिल होता है और क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है? मैग्नीशियम पाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। तो ऐसा क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, ध्यानपूर्वक देखते चलिए। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा? ए। तो हरा जो होता है, हरा किसके कारण या प्रकाश संश्लेषण किसके कारण होता है? तो क्लोरोफिल के कारण, ठीक, पौधा। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, साइलेंट वैली या मुख्य घाटी किस राज्य में अवस्थित है? तो साइलेंट वैली या मुख्य घाटी आप बोलते हैं, ये है केरल में। कहाँ स्थित है? केरल में। और यहीं अगर सिलिकॉन अगर दे दे, सिलिकॉन सिटी किसे कहा जाता है, तो वो हो जाएगा बेंगलुरु, ये याद रखिएगा। तो दूसरे के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? डी हो जाएगा, डी। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, गोवा किस नदी पर अवस्थित है? गोवा किस नदी पर अवस्थित है? तो ये मांडवी नदी पर स्थित है। गोवा किस नदी पर? मांडवी। गोवा जो है ये क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है, ये ध्यान में रखिएगा। और जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य सिक्किम हो जाता है, ठीक। तो आगे चलते हैं, इसका तट रेखा भी बहुत छोटा है, जैसे समुद्र तट रेखा से नौ राज्य मिलते हैं, जिसमें से सबसे छोटा आप देखिएगा आपको गोवा का होता है, और सबसे ज़्यादा जो समुद्र तट रेखा बनाता है वो हो जाता है गुजरात राज्यों में देखिएगा तो। अब देखिए फोर, नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, ये जो नदियाँ होती है ये रिफ्ट वैली से होकर ये जाकर अरब सागर में अपना पानी गिराती है। नहीं तो अक्सर नदियाँ आप जो देखिएगा जैसे कि गंगा हुआ, यम, जो भी बड़े बड़े नदियाँ है, ये पूरब की तरह मतलब बंगाल की खाड़ी में अपना पानी गिराती है, ठीक, मतलब कि जाकर मिल जाती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, शुष्का सिकेप रोग का मनुष्य में प्रकोप किस विटामिन की कमी से होता है? देखिए ये शुष्का सिपोक जो दिया हुआ है इसे सूखा रोग आप बोल सकते हैं कि सूखा रोग कारण क्या होता है, सूखा रोग किस कारण से होता है? तो ये विटामिन ए, और विटामिन ए के कारण से ही रतौंधी भी होता है। और विटामिन ए की प्रचुर मात्रा आप देखिएगा तो गाजर में मिलता है, ये भी याद रखिएगा। पके हुए फल जो आम है उसमें भी विटामिन ए की प्रचुर मात्रा मिलता है। अब चलिए आगे हम देखते हैं, विटामिन ए की कमी से रतौंधी भी हो सकता है। विटामिन सी जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसके एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं, और ये जो होता है इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो सकता है और ये आंवला में सबसे ज़्यादा मिलता है। विटामिन आप देख सकते हैं अलग अलग विटामिन का। अब विटामिन के जो है ये ब्लड को थक्का जमने के लिए उत्तरदायी होता है, ठीक, क्लोटिंग ऑफ ब्लड जो आपको उत्तरदायी होता है ये विटामिन के होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का परिणाम है। प्रोटीन के कारण जो कुपोषण होता है वो कहने का मतलब है तो ये होता है बाल क्षय या मरासमस। मरासमस जो होता है ये बच्चों में होता है बाल क्षय, ये प्रोटीन के कारण ही होता है, ये याद रखिएगा। और ऑस्टियोमलेशिया जो होता है ये आपको बुजुर्ग में होता है, ठीक। तो ये जो होता है फाइव कैंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा प्रोटीन के कारण। और प्रोटीन सबसे ज़्यादा किसमें मिलता है, सोयाबीन में मिलता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, निम्नलिखित में किस स्थान पर गुरुत्वाकर्षण का मान सर्वाधिक होगा? जी का मान सर्वाधिक कहाँ पर होता है ये आपको बताना है। गुरुत्वाकर्षण छोटा वाला जी का ये पूछ रहा है। सबसे अधिक देखिएगा तो आप ये हुआ पृथ्वी, अब ये हुआ विषुवत रेखा, तो आपको ध्रुव की तरफ जाइएगा तो जी का मान बढ़ता है और ध्रुव पर मैक्सिमम हो जाता है, उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव पर मैक्सिमम हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं मैक्सिमम होता क्यों है आपको, तो कभी भी आप गुरुत्वाकर्षण में पढ़ते होंगे कि जो आपको एकदम पिन पॉइंट है, सेंटर है आपको पृथ्वी का सेंटर, वहां पर होगा जीरो, क्योंकि दूरी जो होता है ना वो जीरो के बराबर मान लिया जाता है। और आप देखिएगा अगर यहाँ पर पहुंचते हैं तो इसके बीच के जो सेंटर ले और आपको ध्रुव के बीच की दूरी कम हो जाता है, इसलिए अधिक हो जाता है आपको क्या, तो यहाँ पर जो लगता है जी का गुरुत्वाकर्षण का जो आपको मान होता है ये अधिक हो जाता है। तो ये कहाँ हो जाएगा, आर्कटिक कैंप में। आर्कटिक कैंप मीन्स की आर्कटिक के पास हो गया या अंटार्कटिका के पास या उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव, ऐसे ही आपको दिया होगा, आप लगा लीजिएगा। क्वेश्चन सिक्स के आंसर डी हो जाएगा। और इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग का प्रकोप होता है? <clears throat> तो इंसुलिन के कम स्राव से आप देखिएगा मधुमेह रोग हो सकता है। तो किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग हो जाता है? पेनक्रियाज या अग्नाशय जिसे आप बोल सकते हैं, यहीं से तो इंसुलिन आता है लैंगरहैंस के दुबके द्वारा। सेवन के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ये याद रखिए। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, इबोला क्या है? इबोला अभी भी आप जान रहे हैं न्यूज में ये बना रहता है। इबोला जो है ये वायरस जनित रोग है। इबोला क्या है, एक वायरस है, ठीक। इबोला आपको रोग का भी नाम है और ये इबोला इबोला वायरस के कारण ही होता है। जैसे कि अभी जो कोरोना वाला है ये भी वायरस जनित ही रोग है। एट के आंसर क्या हो जाएगा, ए। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है या निम्न में से किस क्षेत्र में व्याप्त हो सकता है? तो घेंघा रोग आयोडीन कहाँ कम मिलेगा वहां पर व्याप्त हो सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए तटीय क्षेत्र में मिल सकता है नमक उमक आयोडीन वाला, रेगिस्तानी क्षेत्र में भी मिल जाता है नमक उमक, पहाड़ी क्षेत्र में ये आपको नहीं होगा, ठीक। इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहाड़ी क्षेत्र में क्या हो सकता है, या आयोडीन की कमी से बहुत लोग आपको देखिए पहाड़ी वाले क्षेत्र में ग्रसित हो जाते हैं, किससे, घेंघा से, ठीक। तो नाइन्थ के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, विटामिन ए मुख्यतः कहाँ संग्रहित होता है? विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल और इसकी कमी से रतौंधी हो सकता है और ये संग्रहित जो होता है ये यकृत में होता है। दस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, मादा क्यूलेप क्यूलेक्स मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग की वाहक है?
मादा क्यूलेक्स मच्छर जो है ये किस रोग की वाहक है, ये आपको बताना है। ये फाइलेरिया, फाइलेरिया जिसे हाथी पाव भी आप रोग बोलते हैं, उसका आपको आपको वाहक है कौन? मादा क्यूलेक्स। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, समदाब रेखाएं निम्नलिखित में किसको प्रदर्शित करती है? समदाब रेखाएं ये किसको प्रदर्शित करती है यह बताना है इसमें से। ये करती है समान वायुमंडलीय दाब वाले क्षेत्र को प्रदर्शित करती है, ठीक। तो बारह का आंसर क्या हो जाएगा? डी, बैरोमीटर द्वारा आपको वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, निम्न में से कौन सी नदी कच्छ के रण में समाहित हो जाती है? ये कच्छ के रण में ही आप देखिएगा समाहित हो जाती है, इसका नाम है लूनी नदी, गायब हो जाती है, तो ये लूनी नदी है। तो तेरह के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? थायराइड जो ग्रंथि है इसका स्थान कहाँ है ये आपको बताना है। थोड़ी इसे मैं जूम कर देता हूँ, हाँ चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देख लीजिए यहाँ पर कि थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है ये बताइए। तो थायराइड ग्रंथि गला के पास होता है, कहाँ पर? जिससे थायरोक्सिन हार्मोन निकलता है गला के पास, ठीक। चौदह के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, साधारण नमक का रासायनिक नाम लिखित में से क्या है? साधारण नमक का रासायनिक नाम है यह है सोडियम क्लोराइड, NaCl, जिसे खाने वाला टेबल सॉल्ट भी आप बोलते हैं। तो पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, तारों का रंग निर्भर करता है, तो तारों का जो रंग है ये क्या बताता है? तो तारों के तापमान पर निर्भर करता है, इसकी तारों का ताप बताता है। और तारों या सूरज आपको एक प्रकार का तारा ही है जो कि पृथ्वी के सबसे नजदीक तारा कौन है? सूरज। अगर नहीं रहेगा तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी आपको मारना होगा, ठीक। तो अगर सूरज नहीं देता है ऑप्शन में तो, तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी देता है, वो आप लगा लीजिएगा। और तारों का जो या सूरज का जो आपको ईंधन का स्रोत है, मतलब कि ऊर्जा का स्रोत, वो नाभिकीय संलयन है, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग किस देश के थे? डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग किस देश के थे ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर आपको सत्रह है, ठीक। ये मैं आपके लिए छोड़ दे रहा हूँ, ठीक। वैसे अमेरिका आता है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए जो नॉर्मन ई बोरलॉग हैं इन्हें क्या बोला जाता है? ये आपको बोला जाता है इन्हें हरित क्रांति के जनक, ठीक, विश्व स्तर पर देखा जाए तो। और एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति के जनक बोला जाता है, जैसे कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ सड़सठ के करीब जो हरित क्रांति स्टार्ट किया गया था, छियासठ से सड़सठ करीब भारत में स्टार्ट किया गया था। मैंने उन्नत किस्म के बीजों का इस्तेमाल किया गया था, उर्वरक का इस्तेमाल किया गया था, मशीनों का। और आप देखिएगा सबसे ज़्यादा उसका प्रभाव पड़ा था गेहूं पर, गेहूं के उपज बहुत गुना अधिक हो गया था, ठीक। आगे चलते क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, आयोडीन टेस्ट का प्रयोग किसकी उपस्थिति जांचने के लिए किया जाता है? तो आयोडीन टेस्ट का जो प्रयोग है ये कार्बोहाइड्रेट के जांचने के लिए किया जाता है उपस्थिति, ठीक। तो अठारह का आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है ये भारतीय संविधान के कौन सा अनुच्छेद है? तो ये अनुच्छेद सत्रह में छुआछूत के उन्मूलन है, अनुच्छेद अठारह में उपाधियों का अंत है, ठीक। कानून के समक्ष समता का जो है ये आपको सबके लिए समानता समता का जो है ये चौदह में पड़ता है। यहाँ पर दो बात याद रखिएगा, जो हमारे संविधान में फंडामेंटल राइट है ये हमारे संविधान के भाग तीन में है, जो कि देखिएगा आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक है। पहले ये सात मौलिक अधिकार था, अब छः मौलिक अधिकार है। संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा हटाकर आर्टिकल 300 ए में डाल दिया गया है, 300 ए में डाल दिया गया है और इसे लीगल राइट बना दिया गया है, ठीक। अब हमारे पास छः मौलिक अधिकार है। पहले संविधान जब लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तो उस समय सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन संपत्ति के अधिकार जो है आर्टिकल 300 ए आपको कौन से संविधान संशोधन, फिर से मैं बता देता हूँ, चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा हटाया गया था, मोरारजी देसाई की सरकार थी। अब ये जो है आपको जो छह मौलिक अधिकार है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन से, किसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान के आत्मा कहते थे। तो आर्टिकल 32 को जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार देता है, जो कि अगर आपका संविधान के जो फंडामेंटल राइट है उसका उल्लंघन होता है तो आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं और आर्टिकल 226 के तहत आप हाई कोर्ट में जा सकते हैं, ठीक। तो ये सब याद रखिएगा, क्वेश्चन अगर पूछता है तो आपको आराम से लगा लेना होगा। देखिए इतना डिटेल्स अगर मैं ये प्रीवियस में कराने लगूँ तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। डिटेल्स मुझे आता है, मैं आपको बताता हूँ भी हूँ समय समय पर, पर जैसे ही आपको जो मैं आपको फुल टेस्ट कराने शुरू करूँगा इसी लेवल पर, जो कि आपके पैटर्न कुछ तो बदलाव होगा, हाई क्वेश्चन आएगा। और हाई क्वेश्चन देखिए आप डर जाइएगा, क्वेश्चन लगाइएगा कि ये समझ कर कि बहुत हार्ड क्वेश्चन आने वाले नहीं, इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएगा और आपको सवा मतलब कि दो घंटा पंद्रह मिनट दिए गए हैं, ठीक, सवा दो घंटे आपको समय दिए गए हैं। इसमें मैथ रीजनिंग का वर्चस्व ज़्यादा रहता है, ठीक, मैथ रीजनिंग का वर्चस्व ज़्यादा रहेगा तो वो समय भी ज़्यादा खाएगा, जिसके कारण देखिएगा कि अगर 15 से 20 क्वेश्चन भी आपका छूट जाता है, क्योंकि निगेटिव मार्किंग है, गलत आप करिएगा नहीं, छूट जाता है तो फिर रिजल्ट पर आपको तलवार लटकने लगता है, ठीक, क्योंकि कट ऑफ इसका काफ़ी जाता है, ये बात ध्यान में रखिएगा। तो आपको एक्यूरेसी बनाकर रखना होगा और कम समय में अधिक क्वेश्चन करना होगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो जिप्सम से बनता है आपको, आ, प्लास्टर ऑफ पेरिस का नाम आपको क्या है? तो calcium sulphate hydrate, C U S O four into half H two O जिसे बोला जाता है, कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट। बीस के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, निम्नलिखित गौ प्रजातियों में कौन सी प्रजाति देश की नहीं है? यह हमारी देश की नहीं है, तो हॉलस्टीन फ्रिजियन, ठीक है, इसके आंसर ए हो जाएगा, ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, बिहार पंचायती राज अधिनियम में ग्राम पंचायत की अवधि पाँच वर्षों की निर्धारित की जाती है। पंचायती राज से संबंधित दो तीन प्रश्न आता ही आता है और आपका सिलेबस भी, भी मेंशन है। तो ये पंचायत की पहली बैठक से की जाती है, ठीक, ये याद रखिएगा। तो बाईस के आंसर क्या हो जाएगा? बी। पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा दिया गया था और चौबीस अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाते हैं हम लोग, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपको तेईस देखना है, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो राज्यसभा के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? सबसे पहले स्टेटमेंट हम पढ़ते हैं। मंत्रिपरिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी होता है? जी नहीं। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, तो यह सही नहीं है। विश्वास मत राज्यसभा में लाया जाता नहीं, जहां पर उत्तरदायी होगा वहीं पर विश्वास मत लाया जाता है, ठीक, तो ये हो जाएगा लोकसभा यहाँ होना चाहिए, ये भी गलत है। राज्य सूची के किसी विषय पर संसद कानून बना सकती है अगर राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से पारित करेगी राज्य सूची के संदर्भ में विषय राष्ट्रीय महत्व की हो गई है। आर्टिकल दो सौ उनचास भी आप पढ़ते होंगे, उसमें आप देखिएगा कि जो अगर राष्ट्रीय महत्व के हो जाते हैं और राज्यसभा बोल देता है दो तिहाई महत्व द्वारा, तो आपको भारत सरकार जो है इस पर कानून बना सकता है, ठीक, मतलब कि संसद कानून बना देता है। संसद में देखिए राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा तीनों शामिल होते हैं, ठीक। राज्य पर जो अधिकार ज्यादातर दिया गया है यह राज्यसभा को दिया गया है और राज्य को दिया गया है, ठीक, ये, ये भी याद रखिएगा जो भी कानून बनाना होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि संसद नहीं बना सकता, अगर राज्यसभा बोल दे कि नहीं ये कानून जरूरी है आप बना लीजिए, दो तिहाई बहुमत से राज्यसभा में पारित हो जाता है तो आपको संसद बना देता है, ठीक। तो ये सी इसका सही है, सी सही होगा।
धन विधेयक राज्यसभा में लाया जाता नहीं, धन विधेयक लोकसभा में लाया जाता है। धन विधेयक पर या वित्त विधेयक पर चौदह दिन के समय दिया जाता है किसको, राज्यसभा में कि अपनी सहमति दे दे। तो ये आपको तेईस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, तेईस के आंसर आपको यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक। राज्यसभा को अस्थायी सदन बोला जाता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो ये पूछ रहा था कि राज्यसभा के बारे में कौन सा कथन सही है। क्वेश्चन नंबर आपको चौबीस देखिए कि राष्ट्रीय प्रतीकों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में कौन सा कथन सही है। राष्ट्रीय प्रतीकों के संबंध में कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि भारत में राष्ट्रीय ध्वज सही नहीं है। ये देखिए यहाँ पर नहीं पकड़ना है, एक देखिए अगर नहीं छूट जाता तो ऐसे ही क्वेश्चन गलत हो जाता है। ये दे रहा है कौन सा इसमें सही नहीं है, कौन राष्ट्रीय प्रतीकों से संबंधित। तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात तीन है, बात सही है। ये क्या बोल रहा है कि जो आपको ये ये यहाँ पर दे रहा है कि कौन सा सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, राष्ट्रीय झंडे के चक्र में आरओ की संख्या चौबीस, ये बात सही है और ये नीला है, कलर भी दे देता है। राष्ट्रीय धुन बजाने के पूर्व आधिकारिक अवधि जो है ये बा, बा, बावन सेकेंड है, ठीक है। हमारा राष्ट्रीय जो आपको गान होता है तो जनगणमन, ठीक। अब यहाँ पर दिया है राष्ट्रीय प्रतीक लौरिया नंदन नंदनगढ़ सिंह अभिलेख से लिया गया है। जी नहीं, ये जो हमारा चारों सिंह लिया गया है ना, जो आपको प्रतीक जो आपको देखिएगा वो सारनाथ से लिया गया है, जहाँ पर सबसे पहले महात्मा बुद्ध ने अपनो अपना दिया था प्रवचन, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन बोला जाता है। वहीं पर आप देखिएगा कि वो जो सारनाथ के करीब आपको देखिएगा चार सिर, सिर जो लगाए हुए सिर बैठे हुए हैं, वहाँ से ये लिया गया है शीर्ष वाला। तो चौबीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर क्या हो जाएगा चौबीस के आंसर। और अगर यहाँ पर देता कि यहाँ पर देखिए ये दे देता कि राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई दे रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा चौड़ाई आपको दो अनुपात तीन है, लेकिन लंबाई अगर देता तो तीन अनुपात दो। यहाँ पर देखिए आपको ध्यान से लगाना होगा कि ये चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दिया है, दो की दो अनुपात तीन सही दिया है। अगर यही लंबाई चौड़ाई देता तो ये आपको तीन अनुपात दो करना पड़ेगा। तो इसमें से कौन से गलत है तो ये हो जाएगा सी, ये आपको सारनाथ से लिया गया है। तो चौबीस के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मत प्राप्त हुआ तो। तो जमानत राशि नहीं बोला जाता कि आपका जमानत राशि जब्त हो जाएगा, इतना मत नहीं लाइएगा तो इनका जमानत राशि जब्त हो गया ये नेता का। तो ये कहो क्या होता है जमानत राशि, तो वन बाई सिक्स सिक्स जो है कुल पड़े हुए मत का आपको देखिएगा वन बाई सिक्स आप देखिएगा जो वैध होता है वो वैध मत के देखा जाता है, अगर नहीं लाते तो जमानत राशि आपका जब्त हो जाता है, कम मत इससे प्राप्त करते हैं। तो पच्चीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देख लीजिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन दिसंबर अठारह सौ पचासी में कहाँ हुए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो स्थापना किया गया था ओम ऑक्टोबियन हुरुम द्वारा अठारह सौ पचासी में किया गया था और ये बॉम्बे में हुआ था। वोमेश चंद्र बनर्जी ने सबसे पहला अधिवेशन किया था। तो छब्बीस के आंसर यहाँ पर आराम से आपको लगा लेना होगा बी। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर है सत्ताईस देखिए, एक दल लोकसभा में विपक्षी दल का दावा करता है, इसके पास न्यूनतम कितने संसद होनी चाहिए, तो वन टेंथ होना चाहिए। जैसे आपको कोरम भी देता है या गणपूर्ति ना, कोई भी आप देखिएगा वन टेंथ ही देता है, ठीक। वैसे ही आपको वन टेंथ होना चाहिए। तो हम लोग क्या मानते हैं कि लोकसभा में मैक्सिमम संख्या कितना है, पाँच सौ बावन यहाँ पर मैक्सिमम जो हो सकता है एंग्लो इंडियन मिलाकर, तो ये इसका 10% आप देखिएगा पॉइंट यहाँ लगा दीजिए तो यहाँ पर 55 के करीब, तो यहाँ पर 55 देता है आपको ऑप्शन में कि कम से कम कोरम में गणपूर्ति में आपको, या आपको देखिए विपक्षी दल के लिए कम से कम आपको कितना होना चाहिए, 55 होना चाहिए, ठीक। 27 के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो यहाँ पर आराम से आपको क्या लगा लेना होगा, 27 के आंसर ए। अभी देखिए जो आपको चुनाव होता है ना, ये आपको पाँच सौ तिरालीस पर होता है और दो एंग्लो इंडियन क्या करते हैं, राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं, क्योंकि कुछ जो क्षेत्र है लोकसभा वाला क्षेत्र वाला वो आपको पीओके में चला गया है, जो ऑक्यूपाइड कर लिया गया चीन और आपको पाकिस्तान वाला कुछ क्षेत्र आपको वहां पर वो सीट कुछ चला गया, ठीक। अब ये कि कब तक सीट का जो आपको है कि यथावत रहेगा, लोकसभा ग्यारह सभा की जो सीट है जो कि आपको कब तक यथावत रहेगा, तो 2026 तक ऐसा ही रहेगा, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, ग्राम पंचायत का कोई सदस्य हस्तलिखित आवेदन मुखिया के समर्पित कर त्याग पत्र दे देता है, तो आवेदन समर्पित करने के कितने दिनों बाद त्याग पत्र को प्रभावी माना जाएगा? अगर दे देता है ग्राम पंचायत के सदस्य मुखिया को तो यह प्रभावी माना जाएगा 7 दिनों के बाद, ठीक। तो 28 के आंसर क्या हो जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न हुए? कभी भी ऑप्शन देगा तो बावन ही देता है, उन्नीस सौ बावन, नहीं तो उन्नीस सौ लास्ट उन्नीस सौ इक्यावन से बावन आपको कभी भी देगा तो ठीक, तो ये उन्नीस सौ बावन इसका हो जाएगा। ये कहने का मतलब लोकसभा के बारे में ही पूछता है, ठीक। उनतीस के आंसर सी, क्योंकि आप देखिएगा, आप कहिएगा कि सर तो फिर जो संसद जैसे कि हमारा देश तो उन्नीस सौ सैंतालीस में ही आजाद हो गया था, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, मतलब कि उसके बाद कैसे काम चला था? तो जो संविधान सभा था ना वही काम करता रहता था। जैसे संविधान सभा, अगर संविधान पर बात हुआ तो संविधान सभा की तरह काम करता था, और अगर प्रशासन चलाना है, देश चलाना है तो वो आपको उसके अध्यक्षता जो आपको लोकसभा की तरफ प्रति आप देखिएगा संसद के प्रति काम करता था, और उसके जो कौन बढ़ते थे, जीबी मावलंकर अध्यक्षता करने लगते थे, ठीक। तो ये आपको दिमाग में बैठा कर रखना है, वो संविधान सभा ही दोनों काम कर देता था, ठीक। तो उनतीस का आंसर देख लीजिए, ये हो जाएगा आपका सी। अभी अभी जो हुआ था ये सत्रहवीं लोकसभा हुआ था, सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव जो हुआ था ये 2019 में हुआ था, जिसे बीजेपी को बहुमत मिला और प्रधानमंत्री नरेंद्र दास मोदी बने। क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, नरेगा योजना का खर्च केंद्र और राज्य के बीच किस अनुपात में होना होता है? जो नरेगा बाद में मनरेगा बन गया, ये केंद्र और राज्य के बीच में जो वहन होता है ये आपको नब्बे और दस के रेशियो में, ठीक। पैसे। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, निम्नलिखित पंचवर्षीय योजना में कौन सी योजना अनावृष्टि और दो युद्धों के कारण प्रभावित हुई? अनावृष्टि से कंफ्यूजन नहीं करना, अनावृष्टि अकाल पड़ा था, इकसठ बासठ का अकाल आप सभी लोग जानते होंगे, ठीक। और उसी समय उन्नीस सौ बासठ में क्या हुआ था, युद्ध भी हुआ था, युद्ध भी हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में, फिर आपको पाकिस्तान के साथ भी युद्ध हुआ था। वो कौन से पंचवर्षीय योजना था? तो एक तो अकाल पड़ा था, फिर आप देखिएगा युद्ध भी हुआ किसके साथ, एक तो चीन के साथ हुआ और फिर आपको एक आपको पाकिस्तान के साथ हुआ। चीन के साथ उन्नीस सौ बासठ में हुआ था और पाकिस्तान के साथ उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था और अकाल भी पड़ा था। ये तीनों हुए थे तृतीय पंचवर्षीय योजना, ठीक। एक इकसठ से छाछठ के बीच में जो हुए थे ये तीनों काम हुए थे, तो ये हो जाएगा तृतीय पंचवर्षीय योजना। इकतीस के आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा की गई? बिहार में जो किसान सभा है इसकी स्थापना किनके द्वारा की गई थी? और ये सबसे फेवरेट सदाबहार बिहार के हर एग्जाम में पूछने वाला क्वेश्चन है, और हो सकता है इस बार भी ये पूछे तो इसे एकदम स्टार लगा लीजिएगा, सहजानंद सरस्वती। जब भी किसान का नाम आएगा तो इनका जरूर नाम आएगा, ठीक। और भारत के प्रथम राष्ट्रपति जो थे ये थे कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और जब भी उन्नीस सौ बयालीस का स्थान आपको आएगा, उन्नीस सौ बयालीस जो भारत छोड़ो आंदोलन का नाम आएगा और बिहार का नाम आएगा तो जयप्रकाश नारायण का नाम आएगा, संपूर्ण क्रांति का जब भी नाम आएगा जयप्रकाश नारायण का नाम आएगा। भूमिगत आंदोलन शुरुआत करने की और छापामार युद्ध पद्धति जो 1942 में अपनाया गया था, ये जयप्रकाश नारायण द्वारा ही अपनाया गया था, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आजाद दास्ता की स्थापना, तब कभी भी ये आ जाता है इनका नाम। क्वेश्चन नंबर 33 देखिए, 1860 में प्रकाशित नील दर्पण नील खेती करने वाले वाले की दशा के चित्र करता है। नील दर्पण रचनाकार कौन है? नील दर्पण के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 33 है, तो यह है दीनबंधु मित्र। यहाँ पर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 34 देखिए, नीचे दिए गए कमेटियों में किसका संबंध पंचायती राज से है? तो पंचायती राज का आपको जो त्रिस्तरीय बोला गया था या पंचायती राज 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को लागू किया गया था, उससे पहले कमेटी बनाया गया था बलवंत राय मेहता समिति, जो कि हमारे प्रधानमंत्री द्वारा, जो जवाहरलाल नेहरू हमारे प्रथम प्रधानमंत्री थे, उनके द्वारा ही कमेटी का आपको गठन किया गया था और इसकी अध्यक्षता बलवंत राय मेहता समिति, बलवंत राय मेहता मेहता ने किया था और ये सिफारिश दिए थे त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, जो कि शुरुआत हुआ था राजस्थान के नागौर से 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से, ठीक। फिर आंध्र प्रदेश में आपको उसके बाद आया राज्य में। तो ये चौंतीस के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर पैंतीस, सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार था। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार क्या था ये आपको बताना है। तो इसका भी सार क्या था कि लोक भागीदारी और सामुदायिक विकास कार्यक्रम भी आपको पंचायती राज लाने के लिए प्रोत्साहित किया। और ये देखिएगा लोक भागीदारी या सत्ता का विकेंद्रीकरण यहाँ से किया गया, ठीक। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं आप देखिएगा कि जो लोकल है यहाँ से बिहार के पंचायती राज व्यवस्था हुआ या पंचायती राज व्यवस्था लोकल स्तर पर जो होता है, यहाँ से चार से पांच प्रश्न बनते दिखाई आपको दे रहे हैं और ये साफ साफ आपका सिलेबस में एकदम पॉइंट है। तो इस बार भी पंचायती राज व्यवस्था या बिहार पंचायत से आपको पांच से छह क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक। द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? द्रोणाचार्य जो पुरस्कार है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये आपको जो प्रशिक्षित करते हैं, मतलब कि जो आपका कोच होते हैं उनको दिया जाता है। तो ये क्रीड़ा प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है, क्रीड़ा प्रशिक्षण, खेल प्रशिक्षण। छत्तीस के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, यह निम्न में से किससे संबंधित है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस जो मनाया जाता है उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। ये आपको ध्यानचंद, हॉकी के खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के स्मृति में मनाया जाता है। और अब तो जो आपको खेल रत्न पुरस्कार भी जाता है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, उसका भी नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है, ठीक। तो सैंतीस का आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, मैग्सेसे पुरस्कार रेमन मैग्सेसे के नाम पर दिया जाता है, वह किस देश के राष्ट्रपति थे? तो मैग्सेसे पुरस्कार जो दिया जाता है ये आपको फिलीपींस के राष्ट्रपति रमन मैग्सेसे के आपको नाम पर दिया जाता है, ठीक। तो ये आपको एशिया का इस नोबेल पुरस्कार भी बोला जाता है। तो अड़तीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सी हो जाएगा, फिलीपींस। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि ये देखिए, ये उस समय का आपको था, उस समय जो आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि ये बीस और बाईसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल के बारे में ये आपको पूछा जा रहा था। अभी जो ओलंपिक ग्रीष्मकालीन हुआ है ये टोक्यो में हुआ है और शीतकालीन जो होने वाला है ये चाइना में होने वाला है, ठीक। अब यहाँ पर दो बात यहाँ पर ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ये जो ऐसा आता है ये मैं आपको अपडेट करते रहूँगा करंट अफेयर का कभी भी। और इसका जो उस समय आपको देखिएगा इसका आंसर जो उनतालीस का उस समय बन जाता था, क्योंकि अभी याद करने से इसका कोई फायदा वायदा है नहीं, तो उस समय यूरोस हो जाता, ठीक। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए, सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में अवस्थित है? जो सहारा रेगिस्तान है ये किस महाद्वीप है? तो ये विश्व के सबसे बड़ा रेगिस्तान है, ये अफ्रीका में है। और हमारे भारत में कौन है? तो भारत का बड़ा रेगिस्तान थार रेगिस्तान है, आप या याद रखिएगा। और ये अगर पूछेगा एशिया का कौन है तो मंगोलिया है, ठंडा वाला रेगिस्तान है। तो चालीस के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए, डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो डुरंड कप जो है ये आपको एशिया में पुराना कप माना जाता है फुटबॉल का, तो ये डुरंड कप ये सब भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए, वर्ष 2014 में नोबेल शांति पुरस्कार के विजेता कौन है? ये आपको अभी भी काम आएगा, उस समय भी काम आएगा, क्योंकि इसमें एक भारतीय को भी नोबेल पुरस्कार मिला था शांति के क्षेत्र में, और वो कौन थे? क्वेश्चन पूछ सकता है कि वो थे कौन, तो वो थे आपको कैलाश सत्यार्थी भारतीय थे और माला यूसुफजई आपको पाकिस्तानी थे, ठीक। तो इनको मिला, दोनों को मिलाकर मिला था, ठीक, इसलिए उस समय करंट अफेयर बना था। भारत के पहले नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है आपको उन्नीस सौ तेरह में रविन्द्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के लिए। क्वेश्चन नंबर आपको तिरालीस देखिए, बिहू किस राज्य के लोक नृत्य है? तो बिहू जो है ये असम का लोक नृत्य है, असम सोम, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, पेरू की राजधानी क्या है? तो पेरू की राजधानी लीमा है, क्या है? लीमा। ये चौवालीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखिए, चेरनोबिल परमाणु संयंत्र जो अब बंद है कहाँ है? चेरनोबिल परमाणु संयंत्र जो अब बंद है ये कहाँ पर स्थित है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर आपको पैंतालीस है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो है यूक्रेन में, अभी रूस और यूक्रेन का युद्ध भी चल रहा है, आप सभी लोग जानते हैं। चेरनोबिल जो परमाणु संयंत्र है वो कहाँ है? तो ये आपको यूक्रेन में है। चेरनोबिल घटना जैसे कि जैसे हम लोग के बीच में आपको जो हुआ था ना, आपको उन्नीस सौ चौरासी में ही देखिएगा मिथाइल आइसोसाइनाइड के कारण आप देखिएगा जिसे कार्बाइड बोला जाता है, उसका सिराव हुआ था, ठीक, भोपाल गैस त्रासदी के नाम से जिसे जाना जाता है। वैसे ही आप देखिएगा कि यूक्रेन के चेरनोबिल स्थान है, वहाँ पर भी ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिला था, ठीक। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखिए, जापान की मुद्रा क्या है? जापान की मुद्रा क्या है ये आपको बताना है। तो यह है आपको येन, जापान की मुद्रा येन है, राजधानी टोक्यो है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखिए कि निम्नलिखित में से किस चक्रवात ने भारत के पूर्वी तट को प्रभावित नहीं किया? ये उस समय का क्वेश्चन है। अब उस समय के क्वेश्चन को अभी आप क्या याद कर कर फायदा, तो नीलोफर था ये। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक के लेखक कौन है? ट्रेन टू पाकिस्तान जो पुस्तक है ये अभी भी पूछता है, यह है खुशवंत सिन्हा। क्वेश्चन नंबर उनचास ये अभी भी पूछ सकता है, विंग्स ऑफ फायर के पुस्तक के लेखक कौन है? और मैं तो ये पढ़ा हूँ, बहुत ही बेस्ट बुक मान, मानता हूँ अपने लाइफ का सबसे बेस्ट बुक में ये मैं मानता हूँ। विंग्स ऑफ फायर के लिखा है जो है एपीजे अब्दुल कलाम है आजाद, ये याद रखिएगा। उनचास का आंसर क्या हो जाएगा? एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक, मिसाइल मैन। उनचास का आंसर बी। क्वेश्चन नंबर पचास देखिए, भारत की खोज पुस्तक अहमद अहमदनगर किला में कि अब पूछता है कि जो भारत की खोज पुस्तक है ये कहाँ लिखा गया था? तो ये लिखा गया था जवाहरलाल नेहरू द्वारा, लेकिन कहाँ पर? अहमदनगर किला में जेल में कारावास के दौरान इनके द्वारा लिखा गया था। भारत की डिस्कवरी ऑफ इंडिया जिसे बोला जाता है, तो डी हो जाएगा इसका। पचास का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? डी आपको लगा लेना होगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर इक्यावन, कौन सा देश sugar bowl of the world के रूप में जाना जाता है? Sugar bowl of the world, इसकी चीनी के कटोरा के रूप में कौन जाना जाता है? इसमें से आंसर हो जाएगा क्यूबा जाना जाता था, ठीक। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए, जल का घनत्व किस तापमान पर सर्वाधिक होता है? तो जल का जो घनत्व होता है सर्वाधिक ये चार डिग्री सेल्सियस पर होता है, लेकिन आयतन कम हो जाता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तो जल का घनत्व पूछे तो चार डिग्री पर आपको सेल्सियस पर अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर तिरपन, संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किस वर्ष हुआ था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन जो हुआ था ये कब हुआ था ये आपसे पूछता है, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस, इसलिए हम लोग यूनाइटेड नेशन डे चौबीस अक्टूबर को मनाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन देखिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मैं आपको देखिए टिक लगाता हूँ तो देर तक चलिए, ठीक, 1945 मैंने बताया तो इसका आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपको चौवन देखिए, भारत की आज़ादी के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो भारत की आज़ादी के समय भारत के वायसराय कौन थे ये आपको बताना है। ये थे लॉर्ड माउंटबेटन थे। लॉर्ड माउंटबेटन जो थे ये भारत की आज़ादी के समय थे और ये अंग्रेज ऐसे आपको थे जो कि लास्ट वायसराय बने, आज़ादी के बाद भी बने, लेकिन अगर पूछे कि लास्ट एकदम कौन है और भारतीय भी पूछ दे तो वो आपको श्री राजगोपालचारी आपको लगाना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर दिया हुआ है डी। क्वेश्चन नंबर पचपन देखिए कि कौन सी कौन सी आईसीएस अधिकारी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ पचासी के गठन में शामिल रहा? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ पचासी के गठन में शामिल रहा, यह कौन सा अधिकारी है? तो पचपन के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? एवं हुम, ऑक्टोवियन हुम। अब ये आपको इंग्लैंड के निवासी था। अब आप जानते हैं कि ये आपको यूपी में सिविल सिविल सर्विसेज भी रह चुके हैं, ठीक, यूपी में, ठीक। अब यहाँ पर दो तीन बात और मैं बता दूं कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, तो उस समय ये जो अपने उस समय यहाँ के कलेक्टर बने थे, यूपी में एक जगह था वहाँ के कलेक्टर बने थे और वहाँ पर इन्होंने साड़ी पहनकर अपने पूरे परिवार को और अपने को भगाया था, क्योंकि उस समय इनको खोज कर मारने के लिए जो आपको उस समय थे स्वतंत्रता सेनानी खोज रहे थे इनको मारने के लिए, ठीक। तो ये साड़ी पहनकर भागे थे उस समय के ये कलेक्टर थे, ठीक, यूपी में। तो ये पचपन के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा इसका। और अठारह सौ पचासी में ये गठन किया गया था एवं ऑक्टोवियन हुरुम द्वारा। ये अधिकारी थे, सिविल सर्विसेज अधिकारी थे और सबसे पहला पोस्टिंग यूपी में ही पड़ा था। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखिए, म्यांमार की नई राजधानी है, म्यांमार की नई राजधानी कौन है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, तो म्यांमार की नई राजधानी यहाँ पर नापीटा, नापीता हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर संतावन है, पहले म्यांमार को ही बर्मा बोला जाता था और वहीं पर रंगून था। क्वेश्चन नंबर संतावन है कि तमस उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये भीष्म साहनी जो है ये तमस उपन्यास के लेखक है। क्वेश्चन नंबर अंठावन देखिए, वर्ष 2013-14 में रणजी ट्रॉफी किस टीम ने जीता? रणजी ट्रॉफी ये पूछ रहा है, उस समय का आपको पूछ रहा है। ये क्वेश्चन नंबर आपको देखिए अंठावन है, तो ये हो जाएगा कर्नाटक, ठीक, ये हो जाएगा विदर्भ। देखिए विदर्भ जो है इस बार 2021 वाला विदर्भ जीता है और ये कर्नाटक हो जाएगा। सबसे अधिक पूछे रणजी ट्रॉफी किसने जीता था, सबसे अधिक अभी तक अपने किसने जीता है, तो वो महाराष्ट्र जीता है। क्रिकेट से संबंधित है ये। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखिए, भारतीय आज़ादी के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत के जब आज़ादी मिला था तो उस समय लेबर पार्टी की सरकार था और उन्होंने ही घोषणा किया भारत की आज़ादी के होगा, हम अगर सरकार में आते हैं तो सरकार में आया और क्लेमेंट एटली प्रधानमंत्री बनाए गए, ठीक। तो आज़ादी के समय यही थे। उनसठ के आंसर क्या हो जाएगा? सी। क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के वर्तमान उस समय की आपको 2015 में यह क्वेश्चन जब सेट किया गया होगा उस समय आपको रघुराम राजन यहाँ पर आप देख सकते हैं, उस समय यह पूछा जा रहा था कि अभी कौन है, तो साठ के आंसर हो जाएगा सी, जो आंसर उस समय माना गया था बीएसएससी द्वारा। अभी अगर पूछे कि वर्तमान कौन है तो शक्ति शक्तिकांत दास है। अभी मैं जिस दिन वीडियो आज बना रहा हूँ, आज कितना तारीख है, तो चौदह अप्रैल है और चौदह अप्रैल 2022 को मैं आज वीडियो बना रहा हूँ, तो ये इस समय आपको शक्तिकांत दास है, ठीक। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिए, भारत के राष्ट्रीय महिला आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? भारत के राष्ट्रीय महिला आयोग के अभी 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 कौन है? अभी रेखा शर्मा है। उस समय कौन थी? क्योंकि उस समय क्वेश्चन था तो वो ममता शर्मा थी, तो अभी रेखा शर्मा है। कौन है? रेखा शर्मा, ठीक है, याद रखिएगा जो महिला आयोग के अध्यक्ष है। क्वेश्चन नंबर बासठ देखिए, भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता कब हस्तांतरित हुआ?
पंचशील समझौता होने के बाद भी चाइना ने आक्रमण कर दिया भारत पर, तो ये उन्नीस सौ चौवन में हुआ था भारत और चीन के बीच। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिए, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? आ गया क्वेश्चन, तो भारत में जो हरित क्रांति के जनक थे एम एस स्वामीनाथन थे। कौन थे? M S Swaminathan. Question number sixty four देखिए, आन सान सू जो कि एन एल डी की नेत्री है, किस देश से संबंध रखती है? आन सान सू बगल वाली, म्यांमार वाली, ठीक, तो ये याद रखिएगा, विदेश मंत्री भी बनाया गया था इन्हें। चौंसठ के आंसर क्या हो जाएगा? म्यांमार हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, महात्मा गांधी और बाबा साहेब अंबेडकर के बीच पूना संधि कब हुआ? पूना पैक्ट जिसे बोला जाता है, ठीक, तो ये पूना पैक्ट जो हुआ था ये उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था, ठीक, ये याद रखिएगा। और ये महात्मा गांधी के और डॉक्टर अंबेडकर के बीच में तो आपको हिंदुओं का जो पक्ष रखे थे वो आपको रखे थे मदन मोहन मालवीय, और जो रखे थे दलितों का पक्ष वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर रखे थे। और बहुत अच्छी बात देखिए, क्वेश्चन आ भी गया, आज हम लोग डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जन्मतिथि भी मना रहे हैं। तो देखिए आज चौदह अप्रैल दो हज़ार बाईस है और चौदह अप्रैल को ही भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ था। देखिए कितना अच्छा मतलब दिन है कि आज ही के दिन में ये क्वेश्चन भी आ गया कि आपको ये पूछा हुआ क्वेश्चन था, ऐसा तो है नहीं कि मैंने सेट किया है, तो ये देख सकते हैं। और आज ही से आपको फॉर्म भी भरा रहा है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, गिर का वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है, यह किस राज्य में अवस्थित है? जो गिर है, ये गिर है आपको शेरों के लिए, एशियाई शेरों के लिए है, यह गुजरात में है, ठीक, गुजरात में स्थित है। तो छाछठ का आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखिए, प्रसिद्ध पेंटर राजा रवि वर्मा किस रियासत से जुड़े थे? तो प्रसिद्ध पेंटर राजा रवि वर्मा जो है ये त्रावणकोर रियासत से जुड़े थे। तो ये पूछता है कि ये रवि वर्मा किससे संबंधित है, या पेंटर थे। सड़सठ के आंसर बी। क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखिए, बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम अमरकंटक में है? अमरकंटक से निकलने वाली नदियां जो है ये सोन नदी है और पटना के करीब ही देखिएगा ये गंगा में जाकर मिल जाती है। तो सिक्सटी एट के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको बी हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन सिक्सटी नाइन देखिए, वह चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो कि बारह, पंद्रह, अठारह और सत्ताईस से पूर्णतः विभाजित हो? तो क्या करना है, बस इसका एलसीएम ले लेना है। अब आप बताइए कि ऐसा क्वेश्चन आएगा और ऐसा नहीं इस बार नहीं आएगा, इस बार भी आएगा, ठीक। तो इसका एलसीएम बस निकाल लीजिए, जो होगा वो आप लगा लीजिएगा, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए, निम्नलिखित में कौन सा नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया? नालंदा विश्वविद्यालय में हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे हुनसांग, इन्होंने अध्ययन किया था। मेगस्थनीज किसके दरबार में आए थे? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे, ठीक। इब्न बतूता, मोहम्मद बिन तुगलक, ये रहेला नामक बुक इनके द्वारा ही लिया, लिखा गया था। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखिए, पूर्ण स्वराज का संकल्प कांग्रेस द्वारा पारित किया गया था। पूर्ण स्वराज का जो संकल्प पारित किया गया था लाहौर अधिवेशन छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस। इकहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा? बी। इकहत्तर के आंसर आपको क्या लगा लेना होगा? बी लगा लेना होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखिए, अब यहाँ से मैथ स्टार्ट हो रहा है रीजनिंग। यहाँ पर देख सकते हैं ये भी दिया है कि वह न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए जिसे इतना से विभाजित करने पर शेषफल इतना बचे। तो ये एलसीएम एचसीएफ पढ़े होंगे तो आराम से लगा लिए होंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं कि ए बी एक ए, ए का बी से इतना परसेंट कम वेतन है तो बी का ए से कितना है, ऐसा ऐसे क्वेश्चन आया था। देख सकते हैं इसमें मैथ मैथ देख सकते हैं। और एक काम करेंगे हम कि टोटल देखिए पचहत्तर के करीब आपको साइंस और जेके जीएस मिलाकर आता है। तो मेरा क्या मन है कि मैं आपको डेली सेट कराऊं जिसमें science GK GS current affair सभी मिलाकर पचहत्तर हो, अपडेट एकदम करंट अफेयर और सभी आपको पैटर्न पर। इससे इतना ईजी एक नहीं जितना अभी दिया हुआ है, क्योंकि आपको लगभग सात साल आठ साल पहले का पेपर मैं आपको करा रहा हूँ। जब दो हज़ार पंद्रह में ये एग्जाम हुआ है, लगभग आपको सात साल आप कर सकते हैं कि साढ़े छः साल सात साल आराम से हो गया है, ठीक। तो इतना पुराना और इसमें कुछ क्वेश्चन आपको ईजी दिखाई दे रहे होंगे। देखिए क्वेश्चन ईजी ही आएगा, लेकिन कुछ क्वेश्चन मॉडरेट से हाई लेवल के रहेंगे। अब क्योंकि कंपटीशन टफ हो गया है, सीटों की संख्या लिमिट है, फाइट ज़्यादा लोग करेंगे, तो इसके लिए मैं यह क्या काम करूंगा कि अब सेट आपको स्टार्ट करने वाला हूं, यूट्यूब पर भी मिलेगा, नीचे टेलीग्राम का लिंक है, वहां पर मैं ये पीडीएफ डाल दूंगा। ये घर बैठकर आप पूरा मैथ देख सकते हैं और पूरा रीजनिंग। देखिए ये पूरा है, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन है। अभी मैं बताऊंगा तो आप कहिएगा कि सर मैथ बता रहे हैं, एक एक मैथ पर दो दो तीन तीन चार चार मिनट देने लग रहे होंगे। फिर मैथ समझाने के लिए बोर्ड पर समझाया जाता है, अच्छा लगेगा आप लोगों को, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी मैथ और रीजनिंग सब दिया हुआ है, सभी है यहाँ पर। और इसे अपने दोस्तों के पास शेयर भी कीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऐसे ऐसे आपको देता है क्वेश्चन, ठीक। हो सके तो जितना हो सके इस दोस्तों के पास शेयर भी कीजिएगा। और मेरे द्वारा तैयारी कराया जाएगा आपको बिहार सचिवालय सहायक में अगर जाना आपका सपना है तो Study Mood जितना जल्दी हो सके सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो भी आपको तैयारी किया जाएगा वो नीचे टेलीग्राम में मैं आपको बता देता हूँ कि जो भी आपको मटेरियल, जो भी आपको तैयारी किया जाता है। बस आप सभी लोगों से मैं एक ही बिंदु करूँ, बिंदु विनती करता हूँ कि आप लोग सौ कमेंट कम से कम कर दीजिए कि अगला जो है प्रीवियस ईयर का पेपर मैं कल या परसों में अपलोड कर दूँ, ठीक। तो आपको ये काम करना है कि सौ कमेंट कर देना है कि यस सर आप स्टार्ट कीजिए, तो मैं आपको स्टार्ट कर दूंगा और सेट भी स्टार्ट कर दूंगा, ठीक। तो कम से कम सौ तो आपको उपस्थिति दर्ज कराना ही होगा कि मुझसे पता चल जाए कि सौ कम से कम सीरियस स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं। देखिए ये सभी आंसर भी दे दिए हैं और नीचे ये टेलीग्राम पर मैं आपको डाल दूंगा, ठीक। तो ये Study Mood का जो टेलीग्राम वाला आपको यहाँ से पीडीएफ के माध्यम से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे लिंक दिया हुआ है, इसे दोस्तों के पास आप शेयर कीजिएगा तो वो भी आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकता है, बहुत आसान तरीका से यूट्यूब पर जा सकते हैं। ये सभी लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक। तो यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर है, अगर कोई दिक्कत होता है तो आप व्हाट्सएप कर कर यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। ये रहा मेरा Study Mood का टेलीग्राम, यहाँ से ये जो है लिंक, इस पर आप क्लिक कीजिएगा पीडीएफ में तो आपको मेरा टेलीग्राम पर आ जाइएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक। तो कैसा लगा जरूर बताइएगा, और प्रीवियस ईयर इससे पहले जो हुआ है वो भी मैं आपको बता दूंगा। और सभी आपको इसी टाइप से क्वेश्चन आपको मिलेंगे, मॉडरेट से ईजी, कुछ हाई लेवल का भी क्वेश्चन रहेगा जिसकी तैयारी आपकी बेहतर हो पाई। ये प्रीवियस ईयर का पेपर था जो कि एग्जाम जो हुआ था मैं आपको बताया दो हज़ार पंद्रह में हुआ था 16 फरवरी को। तो ये नीचे मैं पीडीएफ डाल दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।